किसी भी स्टेट लेवल की कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो, शिक्षक भर्ती परीक्षा हो या फिर यूपी ट्रिपल एस सी, UPPSC आदि की परीक्षाएँ, भारत के प्रमुख दर्रों के संबंध में प्रश्न पूछे जाते हैं और इनमें से प्रश्न हालाँकि संख्या में बेहद कम होते हैं, लेकिन गलतियाँ भी सबसे अधिक हम इन्हीं में करते हैं। यानी कि एक बार आपको भारत के जो प्रमुख पासेज हैं जिनको आप दर्रा कहते हैं, तो उसके बारे में आपको समझ लेना चाहिए और फिर आपको कम से कम दो प्रश्नों की गारंटी तो आपको मिल ही जाती है। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं अब आज का वीडियो, और ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, हर प्रश्न बेहद महत्वपूर्ण है, खासतौर से शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए। लेकिन उसके पहले मैं आपको एक छोटी सी सूचना देना चाहता हूं कि अगर आप NTA, UGC NET, CSIR NET के साथ साथ शिक्षक भर्ती परीक्षा और पीएचडी और एमफिल एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इसके लिए हमारे कोर्सेज अब अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पर भी उपलब्ध हैं। आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से, और उसके बाद आपको सर्च करना है Gyan Prakash लिखकर, यहाँ पर आपको हमारी प्रोफाइल मिल जाएगी। इस प्रोफाइल को आपको फॉलो कर लेना है और उसके बाद कम्युनिकेशन, पर्यावरण, आईसीटी, टीचिंग, यानी कि जो भी टॉपिक आप चाहें तो यहाँ पर सारे टॉपिक आपको कवर करवा दिए गए हैं और आप उनको देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं अब आज का वीडियो और चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। सबसे पहले तो बात करते हैं कि दर्रे यानी कि जिसको आप पासेस कहते हैं वो होता क्या है। तो पहाड़ियों और पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाने वाले आवागमन के प्राकृतिक मार्ग को दर्रा या पास कहते हैं। पास जो होता है यह अंग्रेजी शब्द है और ला एक चीनी शब्द है जिसका अर्थ भी दर्रा ही होता है, इसीलिए कुछ दर्रे ऐसे भी हैं जिनके आगे ला शब्द लगाया गया है, जैसे कि नाथुला, सिपकीला वगैरह। तो ये जो है दर्रे काम क्या करते हैं, यात्रा, प्रवास, युद्ध, व्यापार आदि में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ये था दर्रे का कंसेप्ट। अब चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन और चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। प्रश्न है कि आर्य किस दर्रे से होकर भारत आए थे। चार विकल्प यहाँ पे दिए गए हैं और याद रखिएगा ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, जिसको कहते हैं आप खैबर दर्रा। ठीक है, आर्य खैबर दर्रे से होकर भारत आए थे। अब अगला प्रश्न देखिए, यह भी काफी इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसके पहले आपको बता दें खैबर दर्रा या फिर दर्रे खैबर के बारे में उत्तर पश्चिमी पाकिस्तान की सीमा और अफगानिस्तान के काबुलिस्तान मैदान के बीच हिंदू कुश के सफेद कोह पर्वत श्रृंखला में स्थित एक प्रख्यात ऐतिहासिक दर्रा है खैबर दर्रा। यह दर्रा 50 किलोमीटर लंबा है और इसका सबसे संकरा भाग केवल 10 फुट चौड़ा है। यह संकरा मार्ग 600 से 1000 फुट की ऊंचाई पर बल खाता हुआ बृहदाकार पर्वतों के बीच खोसा जाता है। इस दर्रे के जरिए भारतीय उपमहाद्वीप और मध्य एशिया के बीच आवाजाही होती थी और इसने दोनों क्षेत्रों के इतिहास पर गहरी छाप छोड़ी है। तो थोड़ा सा आपको बैक हिस्ट्री और लोकेशन के बारे में भी अपडेट तो रहना पड़ेगा, इसलिए ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे।
प्रसिद्ध जवाहर सुरंग के नाम से किस दर्रे को जाना जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, याद रखिएगा। जो जवाहर सुरंग है, बनिहाल दर्रा जो है, इसको जवाहर सुरंग के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। बनिहाल दर्रा ये जवाहर सुरंग के नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और ये प्रश्न भी बनिहाल दर्रे से ही जुड़ा हुआ है। तो प्रश्न है कि जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? और इसका सही जवाब क्या है? सही जवाब है इसका बनिहाल दर्रा, ठीक है, बनिहाल दर्रा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। पालधार दर्रा किन दो राज्यों को जोड़ता है? और ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया है और लोग इसमें अक्सर गेस करते हैं और गलती कर देते हैं, जबकि इसे अगर आप एक बार याद कर लेंगे तो भूलेगा नहीं। देखिए, केरल और तमिलनाडु को जो है जोड़ता है आपका पालधार दर्रा, ठीक है, केरल और तमिलनाडु को, विकल्प सी आपका यहाँ पे सही जवाब होगा, ठीक है, पालधार दर्रा केरल और तमिलनाडु को। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। बोमडिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? बोमडिला दर्रा यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। चार विकल्प हैं, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। और इसका सही जवाब है अरुणाचल प्रदेश, यानी कि विकल्प डी आपका सही है। बोमडिला दर्रा कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में। अगला प्रश्न देखिए, कौन सा दर्रा 2006 में भारत और चीन के बीच व्यापार को बढ़ाने के लिए 2006 में खोला गया था? ठीक है, कौन सा दर्रा 2006 में भारत और चीन के बीच व्यापार को बढ़ाने के लिए 2006 में खोला गया था? तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब होगा नाथुला दर्रा, ठीक है, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही है। अब देखिए ये बंद कब किया गया, इसकी इतिहास के बारे में थोड़ा सा आप लोग जान लेंगे तो आपको याद करने में सुविधा रहेगी। देखिए नाथुला जो है वो हिमालय का एक पहाड़ी दर्रा है, पहाड़ी पास है, जो भारत के सिक्किम राज्य और दक्षिण तिब्बत में चुंबी घाटी को जोड़ता है। याद रखिएगा, सिक्किम से दक्षिण तिब्बत में चुंबी घाटी को जोड़ता है नाथुला। यह 14,200 फीट की ऊंचाई पर है। भारत और चाइना के बीच जब उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हुआ था तो उसके बाद इसे जो है बंद कर दिया गया था, यानी कि 1962 से यह बंद था। इसे वापस कब खोला गया? जुलाई 2006 में, 5 जुलाई 2006 को इसे भारत और चीन के बीच व्यापार के लिए खोला गया था। 20वीं सदी की शुरुआत में भारत और चीन के होने वाले व्यापार का 80% हिस्सा नाथुला पास के जरिए ही होता था।
आपको रेशम मार्ग के बारे में पता होगा, तो यह दर्रा प्राचीन रेशम मार्ग की एक शाखा का हिस्सा रहा। जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया कि ला शब्द तिब्बती भाषा में दर्रे का अर्थ रखता है, इसलिए जो दर्रे भारत तिब्बत या फिर भारत चाइना के संपर्क में आते हैं उनको हम उनके आगे ला लगा लगा रहता है, नाथुला, सिपकिला वगैरह, ठीक है। तो इससे आप ये भी समझ सकते हैं कि ये इसकी लोकेशन क्या हो सकती है। अगर ला लगा हुआ है तो इसका मतलब कि भारत और चीन के बीच जो सीमा रेखा है वहीं पर यह दर्रा स्थित होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? पीपली घाट दर्रा ये किस पर्वतीय भाग में स्थित है? अरावली, पश्चिम घाट, पूर्वी घाट या अन्य? तो यहाँ पर सही जवाब क्या है? पीपली घाट दर्रा यह अरावली पर्वतीय भाग में स्थित है। तो विकल्प ए आपका सही है। देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया और लोग अक्सर इसका जवाब गलत देते हैं, तो आपको इसका जवाब गलत नहीं देना है, ठीक है। इसलिए इसका जवाब याद रखिए, पीपली घाट दर्रे का संबंध किससे है? अरावली की पहाड़ियों से, ठीक है। अरावली एक काफी विस्तृत श्रृंखला है पहाड़ियों की और इसके बारे में आपने बहुत सारे फैक्ट अब तक समझे होंगे, जाने होंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सही जवाब क्या है? जोजिला जो है ये जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। याद रखिएगा जोजिला कहाँ पर है? जम्मू और कश्मीर में। और आपको बता दें कि जोजिला जो दर्रा है जो जम्मू कश्मीर के बीच स्थित है, ये प्रश्न कई बार कई प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है और लोग अक्सर इसे गलत कर देते हैं, तो आप गलत मत कीजिएगा। किस दर्रे से होकर तीर्थयात्री मानसरोवर झील के दर्शन के लिए जाते हैं? ठीक है, खैबर दर्रा, बनिहाल दर्रा, नाथुला दर्रा या फिर माना दर्रा। सही जवाब क्या है? ऑप्शन डी, ठीक है, मानसरोवर झील के दर्शन के लिए तीर्थयात्री जाते हैं माना दर्रा होकर। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। थाल घाट और भोर घाट दर्रा किस पर्वतमाला में स्थित है? तो याद रखिएगा कि थाल घाट और भोर घाट ये दोनों ही जो दर्रे हैं ये एक ही पर्वतमाला में स्थित हैं, ठीक है। और सही जवाब है इसका पश्चिमी घाट, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका सही हो गया, थाल घाट और भोर घाट पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये देखिए, कलकत्ता और मुंबई को जोड़ने वाला दर्रा किस नाम से जाना जाता है? तो कलकत्ता और मुंबई को जो दर्रा जोड़ता है उसे कहते हैं आप भोर घाट। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही है, भोर घाट कलकत्ता और मुंबई को जोड़ता है। और इसी के साथ जो अगला प्रश्न देखिए, नासिक और मुंबई को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? तो याद रखिएगा नासिक और मुंबई को जोड़ने वाला जो दर्रा है उसको कहा जाता है थाल घाट, ठीक है। थाल घाट याद हो गया, नासिक और मुंबई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बुर्जिल दर्रा किस राज्य में स्थित है? बुर्जिल, ठीक है, तो बुर्जिल कहां पर स्थित है? जम्मू और कश्मीर में। तो विकल्प ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। आपको यह बता दें कि जो बुर्जिल दर्रा है इसको आप बुर्जिल पास के नाम से जानते हैं। यह कश्मीर क्षेत्र का एक ऐतिहासिक दर्रा है जो श्रीनगर को पाक अधिकृत कश्मीर, जिसको आप कहते हैं पीओके, के गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र में स्थित गिलगित और स्कर्दू से जोड़ता है। यहाँ से यात्री और व्यापारी घोड़ों और टट्टुओं पर सवार होकर यातायात करते हैं, लेकिन भारत के विभाजन के बाद यह पाकिस्तान द्वारा बंद कर दिया गया। इसके शिखर पर एक चौकी हुआ करती थी जहां से भारत और चाइना के दरमियान डाक आया जाया करती थी। तो बुर्जिल दर्रा कहां पर स्थित है? जम्मू और कश्मीर में। आगे बढ़ते हैं। पाचाला दर्रा किस राज्य में स्थित है? पाचाला दर्रा जम्मू कश्मीर, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश या तमिलनाडु? सही जवाब क्या है? चलिए सही जवाब है हिमाचल प्रदेश। कभी कभी कुछ प्रश्नों के चारों विकल्प में रखता हूं ताकि आप स्वयं डिसाइड कर सकें, डिसीजन मेकिंग आपकी अपनी भी बन सके, तो आपको पता भी चल जाएगा कि आपकी क्षमता कितनी है, मतलब आपकी प्रिपरेशन कैसी है। तो सही जवाब है हिमाचल प्रदेश। पाचाला दर्रा का संबंध किससे है? हिमाचल प्रदेश से। आगे बढ़ते हैं। जलेपला दर्रा किस राज्य में स्थित है? अब देखिए यहाँ पर जवाब जम्मू कश्मीर, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु। सही जवाब ऑप्शन बी क्या है? सिक्किम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न और काफी दिलचस्पी। दिलचस्प क्यों, आगे बता रहा हूं। जवाब दीजिए, काराकोरम, बनिहाल, नाथुला दर्रा या माना दर्रा। तो सही जवाब है इसका सबसे ऊंचा दर्रा है काराकोरम दर्रा। ठीक है, और मैंने आपसे कहा था कि दिलचस्प है तो क्यों है? देखिए काराकोरम दर्रा काराकोरम पर्वतमाला में भारत के जम्मू व कश्मीर राज्य और जनवादी गणतंत्र चीन द्वारा नियंत्रित सिंजियांग प्रदेश के बीच चार हजार छह सौ तिरानवे मीटर मतलब पंद्रह हजार तीन सौ सत्तानवे फीट की ऊंचाई पर स्थित एक पहाड़ी दर्रा है। यह लद्दाख के लेह शहर और यहाँ पे देखिए तारीमे द्रोणी के यारकंद क्षेत्र के बीच के प्राचीन व्यापारिक मार्ग का सबसे ऊंचा स्थान है। यह दर्रा बहुत ही ऊंचाई पर है, दूर दूर तक यहाँ पर कोई वनस्पति नहीं उगती, जिससे यहाँ से गुजरने वाले कारवां जो होते हैं उनमें से बहुत से जानवर भोजन के अभाव में दम तोड़ देते हैं। और वहां पर जब आप जाएंगे तो आपको जानवरों की हड्डियां इधर उधर बिखरी दिखाई देती हैं। ले जाते हुए इस दर्रे से दक्षिण में लगभग 5300 मीटर मतलब 17,400 फीट की ऊंचाई पर देवसंग मैदान है। यह मैदान भी वनस्पति रहित है और इसे पार करने में तीन दिन लग जाया करता था। उत्तर में रास्ता थोड़ा कम कठिन था और कम ऊंचाई वाले सुगेत दामन दर्रे को पार करके काराकास नदी के किनारे स्थित सायदुल्ला पहुंचा जाता था। यहाँ जानवरों के चरने के लिए बहुत घास थी, ठीक है, लेकिन मतलब इतना क्रॉस करना भी जानवरों के लिए काफी मुश्किल था, रास्ते में ही वो अपना दम तोड़ देते थे। काराकोरम दर्रा दो पहाड़ों के बीच के कंधे पर स्थित है। यहाँ तापमान बहुत गिरता है और तेज हवाएं चलती हैं। इतनी तेज हवाएं कि वहां पर जो बर्फ गिरती है उसको वो साफ कर देती है, मतलब उठा उठा के उड़ा देती हैं। और यही वजह है कि यहाँ पर अधिकतर यह रास्ता जो बर्फ मुक्त रहता है, फिर भी समय समय पर बर्फबारी यहाँ पर होती रहती है। इसकी चढ़ाई कठिन नहीं मानी जाती और हिम मुक्त होने से इसे साल भर प्रयोग में लाया जा सकता है। भारत चीन तनाव के कारण यह दर्रा वर्तमान में आने जाने के लिए बंद है। तो काराकोरम दर्रा, ठीक है, सबसे ऊंचा दर्रा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब सिपकीला दर्रा कहाँ पर स्थित है? मैंने आपको बताया था कि सिपकीला लगा हुआ है तो डेफिनेटली ये भारत और चाइना के मतलब सीमा रेखा पर ही होगा। और इसका सही जवाब क्या है? सिपकीला जो दर्रा है इसका सही जवाब है हिमाचल प्रदेश, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में यह स्थित है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही है। देखिए सिपकीला या फिर सिपकी दर्रा हिमालय का एक प्रमुख दर्रा है। यह भारत के हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले को तिब्बत के नगारी विभाग के जांदा जिले से जोड़ता है, ठीक है। तो ये तिब्बत से टच कर रहा है तो हो गया इसका नाम ला जुड़ गया इसमें। सतलुज नदी इस दर्रे के पास ही एक तंग घाटी से गुजरकर तिब्बत से भारत में दाखिल होती है। तो कभी-कभी ये प्रश्न पूछा जाता है कि जो सिपकीला दर्रा है वो किस नदी घाटी में स्थित है, तो याद रखिएगा कि सतलुज नदी घाटी में स्थित है, सतलुज नदी की घाटी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं ऑफिल दर्रा के बारे में। यह दर्रा अक्सर पूछा नहीं जाता है और इसके बारे में बहुत कम चर्चा होती है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। आफिल दर्रा किन दो देशों को जोड़ता है? भारत और चाइना, भारत और पाकिस्तान, पाकिस्तान व अफगानिस्तान या फिर अन्य। तो सही जवाब है भारत और चीन को जोड़ता है आफिल दर्रा, ठीक है। आफिल दर्रा यह काराकोरम श्रेणी के केटू के उत्तर में लगभग 5306 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह दर्रा लद्दाख को चीन के झिंजियांग प्रांत से जोड़ता है और सर्दी की ऋतु में आफिल दर्रा नवंबर से मई के प्रथम सप्ताह तक बंद रहता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। चांगला दर्रा किन दो देशों को जोड़ता है? चांगला दर्रा तो यह लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। सही जवाब है ऑप्शन सी, याद रखिएगा, लद्दाख को तिब्बत से, ठीक है। हालांकि तिब्बत को चाइना अपना ही हिस्सा बताता है तो इससे भारत और चीन भी यहाँ पर सही जवाब हो सकता है, लेकिन सबसे सटीक जवाब आपको देना होता है तो आप ऑप्शन सी चूज कीजिएगा, लद्दाख को चीन से, ठीक है।
और वैसे भी अगर लद्दाख और चीन ना रहे तो आप भारत और चीन को भी इसमें समझ सकते हैं, चांगला दर्रा। अब आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं दिहांग दर्रे के बारे में। तो दिहांग दर्रा किस राज्य में स्थित है, ये प्रश्न है यहाँ पर। जम्मू कश्मीर, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश या फिर अरुणाचल प्रदेश। और सही जवाब क्या है? अरुणाचल प्रदेश। दिहांग दर्रा कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि पासेज ऑफ इंडिया से संबंधित हैं, भारतीय दर्रों से संबंधित हैं। इसके अलावा कुछ और भी पॉइंट्स आपको याद रखना होगा। अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि रोहतांग दर्रा कहाँ पर स्थित है तो जवाब इसका होगा हिमाचल प्रदेश में, और थांगला जो दर्रा है यह लद्दाख यानी कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो ये थे दर्रों के बारे में पूरी जानकारी। इससे अतिरिक्त कुछ और पूछा जाए इसकी संभावना लगभग न के बराबर है, यानी कि यहाँ पर अगर आप इन 24-25 फैक्ट को याद रखते हैं तो फिर दर्रे से संबंधित कोई भी प्रश्न अभी भी पूछा जाएगा तो आप बिल्कुल, ये हमारा जो है एंड्रॉयड ऐप है, अगर आप चाहें तो इसे भी डाउनलोड आप कर सकते हैं और यहाँ पर भी आपको सबसे पहले अपडेट सारी मिल जाती है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।